Okay, इस सेशन के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं एसक्यूएल सर्वर के अंदर ऑर्डर बाय कीवर्ड। अब ये ऑर्डर बाय कीवर्ड के पास दो ही वैल्यूज होती हैं, ऑर्डर बाय असेंडिंग और ऑर्डर बाय डिसेंडिंग। हमने एक्सेल के अंदर या डिफरेंट नंबर ऑफ एप्लीकेशंस के अंदर ये देखा होगा कि हम सॉर्टिंग अप्लाई करते हैं, ए टू जेड और जेड टू ए, या हम नंबर्स के ऊपर कुछ आ, समझ लें कि ऑर्डर अप्लाई करते हैं कि स्मॉल टू लार्ज या लार्ज टू स्मॉल। तो अब आपके पास अगर आप काम करते हो एसक्यूएल सर्वर के अंदर, तो हमारे पास एसक्यूएल सर्वर के अंदर होते हैं ऑर्डर बाय कीवर्ड्स। अब ये ऑर्डर बाय कीवर्ड किस तरह से काम करता है? The order by keyword is used to sort the result set in ascending or descending order. The order by keyword sorts records in ascending order by default, or you can use A S C keyword. यानी अगर आपने किसी भी कॉलम के ऊपर सिर्फ ऑर्डर बाय लगा दिया, फिर A S C लिखो या ना लिखो, ऑटोमेटिक असेंडिंग अप्लाई हो जाता है। उसके अलावा to sort the records in descending order you use D E S C keyword, यानी डिसेंडिंग में करने के लिए D E S C और असेंडिंग में करने के लिए A S C। चलें जी, अप्लाई करते हैं इसको। ये इसका सिंटैक्स है, इसको मैं कॉपी करता हूं, यहां पे लेके आता हूं। अभी हमारे पास एक टेबल थी, मैं दिखा देता हूं। ये इसका सिंटैक्स रहेगा, ये है। तो हमारे पास इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स आपको शो हो रही है, लेकिन हमारे पास ये जो नेम है, ये प्रोडक्ट्स का नाम वाला कॉलम है, इसके ऊपर आप असेंडिंग या डिसेंडिंग अप्लाई कर सकते हैं। किस तरह से अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आते हैं। आप सबसे पहले सिलेक्ट लिखेंगे, फिर आप लिखेंगे एस्टेरिक। एस्टेरिक का मकसद सारे कॉलम्स आपको दिखाने हैं। उसके अलावा आप बताएंगे कि आपकी टेबल का नाम क्या है, तो हमारी टेबल का नाम है टी बी एल प्रोडक्ट्स। और उसके बाद आपने सिर्फ ऑर्डर बाय लिखना है और उसके बाद आपके कॉलम का नाम, कि आप ऑर्डर बाय तो करना चाहते हैं लेकिन किस कॉलम की बेसिस पे। तो मैं चाहता हूं हमारे पास नेम वाला कॉलम है, उसके हिसाब से ऑर्डर बाय अप्लाई हो जाए, यानी सिलेक्ट करो सारे number of columns from table का नाम T B L products, order by name. अब अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूं, एग्जीक्यूट करता हूं, तो आप देखेंगे सारे के सारे अब आपके सॉर्टिंग में शो हो रहे हैं। डी सबसे पहले आता है, एच उसके बाद, उसके बाद आई, उसके बाद एस, उसके बाद टी। अगर आप पहले देखते तो ये इस तरह से डेटा नहीं आ रहा था। यहां पे देखिए सबसे पहले सैमसंग आ रहा ना, सही है। तो अगर आप ऑर्डर बाय कीवर्ड लगाते हैं और आप कुछ भी नहीं लिखते, सिर्फ कॉलम का नाम देते, तब भी असेंडिंग बाय डिफॉल्ट हो रहा है ना। और ये यही कह रहा था कि अगर आपने सिर्फ ऑर्डर बाय लिखा, सही है, और कॉलम का नाम लिखा और आपने ASC नहीं भी लिखा, तो ऑटोमेटिक ये ऑर्डर बाय किस हिसाब से कर लेगा, असेंडिंग ऑर्डर के हिसाब से, सही है। तो ये ASC लिखें या ना लिखें, अगर आपने सिर्फ ऑर्डर बाय लिख दिया, फिर कॉलम का नाम बताया कि इस कॉलम के हिसाब से ऑर्डर सेट करो और असेंडिंग में करो, तो आपके पास ये रिजल्ट कुछ इस तरह से शो करेगा। अब इसने कहा कि असेंडिंग आप लिखो या ना लिखो, ओके, अगर आप ASC देते हो नहीं देते उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने सिर्फ ऑर्डर बाय लगा दिया, इसका मकसद असेंडिंग इसके ऊपर लग चुका। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपका ऑटोमेटिक डेटा असेंडिंग में आ जाएगा। इसी तरह आपने अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है तो सिर्फ आप क्या लिखेंगे, D S C, that's it. बाकी एज it is query वही रहेगी और आपको सिर्फ क्या लिखना है, DESC. तो अब आपको नजर आ रहा होगा कि डिसेंडिंग ऑर्डर में आपका डेटा आपको शो हो रहा है, सिर्फ एक कॉलम, कौन सा वाला, नेम वाला। अब उसके बाद उसके बाद हमारे पास अगर आप इसको अप्लाई करते हैं मल्टीपल कॉलम्स के ऊपर, तो बेटा हमारे पास एक्यूरेट रिजल्ट नहीं आएगी। क्या नहीं आएगी? एक्यूरेट रिजल्ट नहीं आएगी। यानी अगर आप डिसेंडिंग और असेंडिंग दोनों अप्लाई करना चाहते हैं, एक कॉलम is ascending में, दूसरा is descending में, तो ये कैसे परफॉर्म करेगा? जाहिर है रिकॉर्ड तो वही है ना, या तो एक कॉलम के हिसाब से असेंडिंग करेगा या तो एक कॉलम के हिसाब से डिसेंडिंग करेगा। तो अगर आप असेंडिंग अप्लाई कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू नेम, कॉमा लगा के आपने कहा ऑर्डर बाय प्राइस और आपने इसको कहा डिसेंडिंग, तो दो कॉलम आपने इस तरह से बता दिए। अच्छा जी, रुक जाए, इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। ऑर्डर बाय, अच्छा सिर्फ ऑर्डर बाय एक बार लिखना है, उसके बाद आपको असेंडिंग और डिसेंडिंग ही देना है, that's it. इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि आपने लिखा ऑर्डर बाय, ऑर्डर बाय लिखने के बाद आपके कॉलम का नाम क्या था, नेम, और उसके बाद प्राइस, और आपने क्या लिख दिया, DESC. यानी मैं असेंडिंग करना चाहता हूं नाम के हिसाब से और डिसेंडिंग करना चाहता हूं प्राइस के हिसाब से। तो अगर आप यहां तक आउटपुट देखें, अगर असेंडिंग के हिसाब से देखें तो क्या आ रहा है, नाम के हिसाब से असेंडिंग ऑर्डर अप्लाई हो रहा है। लेकिन अगर मैं दोनों कॉलम्स को सिलेक्ट करके यहां पे आपको आउटपुट दिखाऊं तो अब देखें क्या आ रहा है, फिर भी आउटपुट वही है।
कुछ फर्क पड़ा नहीं। जाहिर है एक वैल्यू या एक रिकॉर्ड अगर आपके नीचे जाता है तो पूरी वैल्यूज एक साथ नीचे जाएंगी ना बेटा। वो एक ऐसा तो नहीं होगा ना कि एक सेल की वैल्यू ऊपर हो एक सेल की वैल्यू नीचे हो, क्योंकि record is a combination of multiple columns, ऐसे ही है ना। तो आप अगर क्या करते हैं, इस तरह अप्लाई करते हैं। अच्छा, अगर आप नाम डिसेंडिंग में अप्लाई करते हैं और प्राइस असेंडिंग में अप्लाई करते हैं तो फिर क्या होगा? अब यहां तक आउटपुट देखें, अगर आपने नेम डिसेंडिंग दिया है तो ये डिसेंडिंग के हिसाब से तोशिबा बिल्कुल टॉप पे पड़ा। इसी तरह अगर मैं दोनों कॉलम को सिलेक्ट करके चलाऊं तो अब आपको फिर से आउटपुट वही मिलेगा। वजह सिंपल है, ये पहले कॉलम जो भी इसको मिला उसको कंसीडर कर रहा है, सेकंड वाले को इग्नोर कर रहा है। अगर पहला असेंडिंग है तो पहला असेंडिंग ही करेगा और दूसरे को नहीं देखेगा। अगर पहला डिसेंडिंग है तो डिसेंडिंग ही करेगा, सेकंड कॉलम को वो अप्लाई नहीं करेगा। कॉन्सेप्ट क्लियर है? तो कल को अगर आप अप्लाई करते हो ऑर्डर बाय कीवर्ड के साथ दो कॉलम तो एक्यूरेट रिजल्ट नहीं आएगा। जो आपने ऑर्डर बाय कीवर्ड के बाद पहला कॉलम दिया उस पे चाहे असेंडिंग अप्लाई किया या डिसेंडिंग अप्लाई किया वही अप्लाई होगा, सेकंड वाला कॉलम चेक नहीं होगा। तो ये था order by keyword according to you can say different आपके जो है कॉलम्स के हिसाब से।